Hello everyone and welcome to only IAS. स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे मिसाइल सिस्टम्स के बारे में। ये सीरीज़ का तीसरा वीडियो है। इससे पहले हमने basic missile systems, cruise missiles, ballistic missiles, उनके engine components, scramjet engine, ramjet engine, defence setup, air defence setup, इन सब के बारे में डिस्कशन कर ली है। इसमें हम फोकस कर रहे हैं नेवल वेसल्स के ऊपर, सबमरीन्स के ऊपर और फ्रिगेट्स के ऊपर। सबसे पहला जो टॉपिक हम कवर करेंगे वो है टॉर्पीडोज का। हाल ही में India इंडियन नेवी को डिलीवर किया गया एक नया टॉर्पीडो जो कि हैवी वेट टॉर्पीडो है, उसका नाम है वरुणास्त्र। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है जानना कि वरुणास्त्र किस तरह का वेपन है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है या एक टॉर्पीडो है। तो अगर ऑप्शंस में से आए तो आपसे गलती ना हो। तो ये जो टॉर्पीडो है ये काम किस लिए आएगा? टॉर्पीडोज का काम होता है या तो वो सबमरीन्स पे भी अटैक करने के काम आ सकते हैं, ऑब्वियसली शिप्स पे अगर वो प्लेस्ड हैं तो या तो सबमरीन को अटैक करके गिरा सकते हैं वो आइडेंटिफाई करने के बाद, या सामने कोई और अगर वेसल है या कोई फ्रिजेट है या कोई कोई भी शिप है उसे वो नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये India का इंडिजिनस टॉर्पीडो है और इसके ऊपर वॉरहेड लगे होते हैं जो ऑब्वियसली किसी भी सामने वाले जो वेपन सिस्टम या व्हीकल है उसे टकरा के ब्लास्ट कर जाते हैं। तो ये डेवलप किसने किया है? ये डेवलप किया है एनएसटीएल ने, यानी naval science and technological laboratory ने, जो कि एंटी सबमरीन टॉर्पीडोज India के लिए पहले भी डिजाइन कर दिया है। अब इसको सिल्वर ऑक्साइड जिंक के द्वारा पावर किया गया है जिसमें बैटरीज लगी हुई है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि ये क्या है और किस के द्वारा डेवलप किया गया है। इसके अलावा एक और जो एडवांस्ड लाइट टॉर्पीडोज डेवलप किया गया है शाइना, जो India का पहला advance light weight anti submarine torpedo था, वो भी एनटीएसएल ने ही भी डेवलप किया था, जो कि अगेन एक डीआरडीओ की ही बॉडी है। किसके लिए? इंडियन नेवी के लिए। तो इस टॉपिक से हमें पता लगा कि भाई वरुणास्त्र एक है और एक शाइना है। शाइना पहली एंटी सबमरीन टॉर्पीडो थी जो कि लाइट वेट थी, जिसने इन्हें डेवलप किया, यानी जो कि एनएसटीएल है, जो कि डीआरडीओ के अंतर्गत ही आती है, उसी ने वरुणास्त्र को भी डिजाइन किया, राइट। ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। इसके बाद बात आती है कि टॉर्पीडोज की स्पेसिफिकेशन देख लें क्या है, तो वही वॉरहेड ढाई सौ केजी के आसपास होती है, इसकी रेंज होती है चालीस किलोमीटर के आसपास। कहाँ से इसको लॉन्च कर सकते हैं आप? शिप से या सबमरीन से भी इसको लॉन्च कर सकते हैं। तो इसको प्लेस शिप पे भी किया जा सकता है और सबमरीन के ऊपर भी किया जा सकता है, यानी अंडर वाटर भी ये जाकर अटैक कर सकती है। तो आपको ये अगर ऑप्शन एलिमिनेशन में आए तो आप क्लियरली कर सकेंगे। इसकी रेंज ऐसी नहीं कि एक हज़ार किलोमीटर है, इसकी रेंज बहुत कम होती है, चालीस पचास किलोमीटर, और सबमरीन से लेकर शिप्स तक ये इक्विप हो सकती है। अब प्रीलिम्स बिल्कुल आने ही वाला है और जो लोग अगले साल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए हमारा एक नया प्रोग्राम भी लॉन्च होने वाला है, which is integrated daily MCQ और plus mains answer writing programme. इसके तहत आपको चाहे वो एमसीक्यूज हो मेंस के या फिर प्रीलिम्स के, उन सब की तैयारी कराई जाएगी। एनसीईआरटी का पूरा कवरेज मिलेगा with video lectures, NCERT book wise test, और डेली के आपके माइक्रो टॉपिक के हिसाब से क्वेश्चंस मिलेंगे आपको सॉल्व करने के लिए, फुल लेंथ जीएस टेस्ट मिलेंगे और वीकेंड्स पे आपको हंड्रेड एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस कराई जाएगी, जिससे आपका प्रॉपर एक जो साउंड बेस है बन पाए, जिसके थ्रू आप एन सी को लेकर बिल्कुल बेफिक्र हो जाए कि आपने सारी की सारी एन सी कवर कर रखी है। और उसके बाद जो जैसे जैसे आप टॉपिक वाइज आगे बढ़ें, आपको एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से प्रिपरेशन कराने की हमारी कोशिश है। इसके अंदर आपको फीडबैक दिया जाएगा, प्रॉपर आपके आंसर्स इवेलुएट किए जाएंगे मेंटोर्स के द्वारा, और यहाँ तक कि आपकी एसे की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। हर चौथे वीक आपका एक टेस्ट होगा एसे का, और ऑलमोस्ट सिक्स एसेज आपको दिए जाएंगे। और यही नहीं, इसके अलावा आप करंट अफेयर्स की भी प्रैक्टिस करेंगे हमारे साथ। तो एक ऐसा प्रोग्राम है जो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है और थर्टी फर्स्ट मई से स्टार्ट होने वाला है। सो अगर आपको ज़रूरत है एक ऐसे स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम की जहां आपको एक एडिशनल मोटिवेशन रहे कि अच्छे चले डेली मेरी क्या प्रोग्रेस रही है, कितना मैंने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, क्या रिजल्ट रहा है, तो आप हमारा ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। और जो हमारी ऑलरेडी सर्विसेज आपके लिए हैं वो हमेशा अवेलेबल रहेंगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर ये एडिशनल है, अगर आपको एक स्ट्रक्चर चाहिए, एक सेटअप चाहिए जहाँ आप सी सेट से लेके प्री मेंस और ऐसे राइटिंग तक, करंट अफेयर्स तक आपको एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से प्रिपरेशन करनी है या कोई एक एडिशनल गाइडेंस चाहिए, तो उसके लिए आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में है और ये थर्टी फर्स्ट मई से स्टार्ट होने वाला है। इसके बाद एक पॉइंट है न्यूक्लियर पावर सबमरीन का। हमें पता हमें पता ही है कि एक ट्रायड होता है। ट्रायड क्यों इंपॉर्टेंट है? जब तक किसी देश के पास ट्रायड नहीं होता, न्यूक्लियर ट्रायड नहीं होता, कहा जाता है कि वो देश सिक्योर नहीं है। न्यूक्लियर ट्रायड का मतलब क्या होता है आपको पता है? न्यूक्लियर ट्रायड का मतलब होता है कि कैपेसिटी होनी चाहिए किसी भी देश के पास तीनों जगह से मारक क्षमता रखने की, यानी एक तो लैंड से, एक एयर से और एक वाटर से। यानी अगर भारत के ऊपर किसी ने न्यूक्लियर वेपन से अटैक कर दिया, तो अगर भारत की जो बेसिक इंस्टॉलेशन है जहां India के मिसाइल्स रखे हुए हैं, लेट्स से मान लीजिए किसी एक जगह वो मिसाइल्स हैं वो तबाह हो गए, पहले किसी ने फर्स्ट हैंड अटैक कर दिया तो, तो फिर India रिटेलिएट क्या करेगा, कैसे करेगा? कोई भी देश किसी भी दूसरे देश पर हमला कर सकता है सीधी तरह से, बिना इस टेंशन के कि भाई हमने तो इस देश पर अटैक कर दिया, इसके सारे मिसाइलों का जखीरा खत्म हो जाएगा, तो हम पे काउंटर अटैक नहीं कर पाएंगे। इसलिए एक ट्रायड रखा जाता है, यानी एक आपकी न्यूक्लियर सबमरीन होगी जो कैपेसिटी रखती है अटैक करने की, राइट, और एक आपकी एयर में आपके पास मिसाइल सिस्टम हो जो आप जो आपके एयरक्राफ्ट पे भी हो, या हो सके तो आप आगे स्पेस से भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह की बेसिक टेक्नोलॉजी होती है, वो होती है न्यूक्लियर कैपेसिटी, न्यूक्लियर ट्रायड, जिसके लिए न्यूक्लियर सबमरीन या फिर आप शिप्स कैरी करते हैं। उसी के साथ होता है जो न्यूक्लियर सबमरीन बोला, जैसे जैसे अरिहंत की बात आती है, जो India के लिए एक ट्रायड प्रोवाइड करता था India को कि इक्विपमेंट है, कैपेसिटी है कि आप के पास ऐसी सबमरीन है जो पानी के अंदर है, अगर आपके देश को भी तबाह कर दिया गया तो वो पानी के अंदर से भी किसी और देश पर अटैक कर सकती है। ये बात हो रही है न्यूक्लियर सबमरीन की, न्यूक्लियर न्यूक्लियर वेपन्स जिन सबमरीन पे लोडेड है। यहाँ जो पॉइंट लिखा हुआ है यह है न्यूक्लियर पावर सबमरीन। तो याद रखिए न्यूक्लियर पावर सबमरीन और न्यूक्लियर कैपेसिटी वाली सबमरीन में फ़र्क होता है, ये ट्रायड से अलग बात है। ये वो मिसाइल, ये वो सबमरीन्स की बात हो रही है यहाँ, न्यूक्लियर पावर सबमरीन जो कि न्यूक्लियर के द्वारा पावर्ड है। जो सबमरीन, एक तो डीजल इंजन सबमरीन होती है, ओके, और फिर आपकी न्यूक्लियर पावर सबमरीन होती है। तो ये सबमरीन ज़्यादा देर तक पानी के अंदर रह सकती हैं, ज़्यादा देर तक गोते लगा सकती हैं, ज़्यादा देर तक कवर कर सकती हैं। ये अलग कहानी है, जो ट्राइड वाली कहानी होती है उससे अलग। तो कोई न्यूक्लियर पावर सबमरीन ऐसी भी हो सकती है जिस पे न्यूक्लियर वेपन्स ना लगे हों, राइट। तो वो टेक्नोलॉजी इसके थ्रू वो पावर होते हैं, वो होती है न्यूक्लियर पावर सबमरीन। तो इसी में India में जो अलग अलग तरह की सबमरीन्स होती हैं, थोड़ा उसके बारे में देख लेते हैं। एक है Scorpene class submarine Vela. Scorpene class submarine असल में India फ्रेंच के साथ कोलैबोरेशन करके बनाता है। तो जहाँ भी आपको स्कॉर्पियन क्लास दिखे समझ जाइए इसमें फ्रेंच जंगल आ गया है। तो India ने, India की जो ग्रुप है माझगांव डॉक में एम एस नेवल ग्रुप, इन्होंने ही फ्रांस के साथ ये संगठन किया था कि प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत वो 6 स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स डिज़ाइन करेंगे और बनाएंगे। इसी में जो पहली सबमरीन जो डिलीवर हुई नेवी को वो थी I N S Kalvari. Again question आ सकता है कि I N S Kalvari किस तरह की सबमरीन है, तो स्कॉर्पियन सबमरीन है। किस कंट्री के साथ कोलेबरेट करने में बनाने, बनाई गई है? फ्रांस के साथ। इसके अलावा दो और सबमरीन I N S Khanderi और I N S Karanj को भी अब ऑलमोस्ट परमिशन मिल चुका है नेवी को ज्वाइन करने के लिए। इसके अलावा वगशीर और वशीर दो अलग सबमरीन्स और बचे हैं जो स्कॉर्पियन प्रोग्राम के अंतर्गत ही डेवलप किए जाएंगे। तो ये जितने भी नाम हैं, फॉर एग्जांपल कलावेरी, खंडेरी, करांज, वगीर या वगशीर, ये सारे किसके अंतर्गत आ रहे हैं? सब आ रहे हैं स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन के अंतर्गत, राइट। तो इसी के अंदर जो न्यूज़ में आई थी स्कॉर्पियन क्लास वेला, जो चौथी सबमरीन थी छः में से, जो कि India फ्रेंच कोलैबोरेशन के साथ थी। तो आपको सारे नाम पता चल गए, किस ग्रुप के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं ये भी पता चल गया आपको, राइट। इसी में कलवेरी क्लास का जब हमने बात किया तो कैसी सबमरीन है ये, तो डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन है। जैसे मैंने बोला था न्यूक्लियर पावर सबमरीन भी होती है, लेकिन India में उसकी थोड़ी कमी है क्योंकि थोड़ी महंगे होते हैं, वो डेवलप करना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन डीजल इंजन सबमरीन्स ज़्यादा स्पेसिफिक होते हैं और India में वो ज़्यादा मिल, ज़्यादा हैं। अभी कोशिश है India में कि India अपने न्यूक्लियर पावर सबमरीन के भी आर्सेनल को ज़्यादा बढ़ाए, लेकिन कलवेरी क्लास जो सबमरीन है मोस्टली डीजल अटैक सबमरीन है, और मोस्टली जितनी भी आप स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन देख रहे हैं मोस्टली वो सारी डीजल पावर सबमरीन होती है, डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन्स। और अगर मैं आपको एग्जांपल दूं न्यूक्लियर पावर सबमरीन का, तो अकुला क्लास जो सबमरीन India रशिया के साथ India ने रेंट पे ली हुई है वो न्यूक्लियर पावर सबमरीन है। इसके अलावा Arihant class submarine again nuclear power submarine है। तो कलवेरी क्लास सबमरीन हो गई, या मोस्टली जितनी स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है सब डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन है, राइट। ये होगी इसकी बात। ये इस तरह दिखती हैं जो आप देख रहे हैं इस तस्वीर में। इसके बाद अगर हम इसके स्पेसिफिकेशन पे आए तो अगेन अटैक सबमरीन है और इसकी इंड्योरेंस लगभग 50 दिन की होती है। तो जो जो भी आपकी न्यूक्लियर पावर सबमरीन होगी वो ज़्यादा देर तक पानी के अंदर रह पाएगी, क्योंकि डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन को फिर सरफेस पे आना पड़ता है, और जो न्यूक्लियर पावर सबमरीन है वो काफ़ी टाइम तक पानी के अंदर रह सकते हैं। इसलिए जो चाइनीज़ सबमरीन्स थी या रशियन सबमरीन है वो इसलिए ज़्यादा फेमस या ज़्यादा पावरफुल होती है क्योंकि काफ़ी टाइम तक वो सरफेस पे नहीं आती और लंबे डिस्टेंस को बहुत तेज़ी से कवर करती है, जिसलिए India के लिए एक थ्रेट हमेशा बना रहता है। इसके बाद बात आती है फ्रिजेट्स की।
फ्रिजेट असल में जो भी पानी के ऊपर वॉरशिप्स आपको दिखते हैं वो किसी भी तरह शेप साइज़ के हों फ्रिजेट्स होते हैं। फ्रिजेट्स का काम लड़ाई के लिए भी किया जा सकता है, फ्रिजेट्स का काम इवैक्यूएशन के लिए भी किया जा सकता है, कहीं अगर समस्या आ गई पायरेसी से लड़ने के लिए भी किया जा सकता है। इसके कई सारे मल्टीपर्पज़ काम हैं। तो फ्रिजेट्स जब बड़े स्तर पे बनते हैं तो वो वॉरशिप भी कह सकते हैं उनका आपकी भाई वॉरशिप हैं, काम आएंगे, बहुत सारे इवैक्यूएशन में काम आएंगे। कोस्ट पे अगर कोई हमला करना चाह रहा है आपके तटीय इलाकों में तो उससे रक्षा करेंगे, अगर कोई लुटेरे हैं तो आपके वेसल्स को प्रोटेक्ट करेंगे। तो नॉर्मली India में जो अभी जो रेंज मोस्टली है वो है Shivalik class frigates, right. Shivalik class frigates हैं। कोशिश India लगातार कर रही है इंडियन नेवी की जो इनके फ्रिजेट्स हैं उनको ज़रा अपडेट किया जा सके, उनमें और ज़्यादा सेंसर्स लगाए जा सकें और ज़्यादा वेपन्स डेवलप किए जा सकें ताकि लॉन्ग डिस्टेंस पे जा सके, वो ज़्यादा सर्वाइव कर सके एरियाज़ में, ज़्यादा सी को कवर कर सकें और ज़्यादा सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकें। तो जो शिवालिक क्लास के India के फ्रिजेट्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा और स्ट्रेंथन करने की, अपडेट करने की बात चल रही थी। उसी अपडेशन के अंतर्गत जो पहली एक बड़ा जो वॉरशिप यानी जो बड़ा फ्रिजेट India ने इंडिजिनसली स्वदेशी रूप से बनाया है वो है आईएनएस नीलगिरी। ये इंडियन नेवी को सौंपा गया। ये पहला वॉरशिप है जो कि India में एक इंटीग्रेटेड कंस्ट्रक्शन मेथोडोलॉजी द्वारा बनाया गया है, जिसके अंदर आप अलग अलग जो मॉड्यूल्स होते हैं कि एक शिप का बेसिक कोर कंपोनेंट हो गया, फिर वेपन सिस्टम अलग से डिज़ाइन किया गया या कुछ कंपोनेंट्स अलग से डिज़ाइन किया गया, फिर उनको साथ में असेंबल किया गया। ये India का पहला ऐसा आईएनएस नीलगिरी वॉरशिप है। तो किसको अपग्रेड करके बनाने की कोशिश चल रही है? शिवालिक रेंज को। तो उसी का ये पहला कदम है। तो जो प्रोजेक्ट है जिसके तहत India अपने वॉरशिप्स या फ्रिजेट्स को और ज़रा डेवलप करने वाला है उसका नाम है सेवनटीन अल्फा, राइट। ये हो गई कोर बात आईएनएस नीलगिरी की। तो आईएनएस नीलगिरी क्या है? एक वॉरशिप है जो कि इंडिजिनसली बनाया गया है, राइट। तो अब क्लासेस ऑफ फ्रिजेट्स की हम बात करें, जैसे मैंने नीलगिरी का जिक्र किया तो आपको ज़रूर प्रीलिम्स आने वाले हैं, पता होना चाहिए कि नीलगिरी की पहाड़ियाँ कहाँ हैं, कार्डमम हिल्स कहाँ पर है, उस एरिया में सबसे बड़े पर्वत कौन से हैं, कौन सी नदियाँ वहाँ से बहती हैं, just for sake of reference. Shivalik range की बात हुई तो वहाँ कौन कौन से पासेज हैं, कौन कौन से एरियाज हैं, वो आपको ऑब्वियसली अब याद होने चाहिए। Then we move to classes of frigates. तो फ्रिजेट्स में होती हैं शिवालिक क्लास और तलवार क्लास नॉर्मली। तो एक बड़ी सी लिस्ट है, आपकी लिस्ट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये पता होना चाहिए अगर आपको आईएनएस शिवालिक, आईएनएस सतपुड़ा या आईएनएस शहादात सह्याद्री की बात की जाए तो आईएनएस से तो आपको पता चल जाएगा भाई इंडियन नेवी का एक कुछ शिप है, लेकिन क्या है ये, मिसाइल सिस्टम है या ये सबमरीन्स है या ये फ्रिजेट्स हैं, बस इतना आपको आइडिया लेना चाहिए। पहाड़ों वाला इलाका जो है ये, ये असल में नेवी के फ्रिजेट्स का नाम है। और तलवार क्लास आपको फिर फ्रिजेट्स के नाम आ गए, तलवार, त्रिशूल, तबार, तेग, तरकश और त्रिखंड, ये आपके बेसिक फ्रिजेट सेटअप है। इसी तरह ब्रह्मास्त्र क्लास जो है India की ब्रह्मपुत्र क्लास, ये असल में गाइडेड मिसाइल फ्रिजेट्स हैं जिसके अंदर ब्रह्मपुत्र, बेतवा बीस और गोदावरी क्लास फिर आती है जिसके अंदर आईएनएस गोमती आती है। तो ये कुछ बेसिक से नाम है जो आपको सिर्फ एक प्रॉप आइडिया होना चाहिए, अगर आपको कभी एलिमिनेट करना पड़ गया आंसर तो आप उसको कर पाएँ, क्योंकि पूरी ऐसी एग्जॉस्टिव लिस्ट याद करना मुश्किल है। पर अगर आप इसको एक दो बार देखें तो आपको रेफरेंस के लिए पता लग जाएगा कि वो कौन सी किस सेमा, सेना के टुकड़ी के साथ एसोसिएटेड है या किस तरह से ज़रा काम आते हैं। फिर इसी तरह न्यूज़ में रहा था Indian coast guard. Indian coast guard ने आईसीजीएस में वरहा, जो India का एक कोस्ट गार्ड शिप था, वो कमीशन किया गया। तो कोस्ट गार्ड का शिप क्या करेगा भाई? कोस्ट गार्ड के शिप की खास बात ये होती है कि इसके अंदर आ, कई सारे रिस्पॉन्सेज सेटअप होते हैं। यानी अगर कहीं कहीं ऑयल स्पिल हो गया, कहीं पर लुटेरों ने कोई कमर्शियल शिप को रोक रखा है, कहीं पे इवैक्यूएशन की ज़रूरत है, तो कहीं पे सर्च ऑपरेशन चलाना है, तो उन सभी कामों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो वरहा क्या है? कोस्ट गार्ड का ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। तो कोस्ट गार्ड क्या करती है? कोस्ट की सिक्योरिटी करती है ऑब्वियसली, तटीय इलाकों की रखवाली के लिए। तो इसे डिज़ाइन किया गया था, India में डिज़ाइन हुआ। किसने डिज़ाइन किया? एल एन टी ने, लार्सन एंड टर्बो, काफ़ी फेमस कंपनी है ये, चेन्नई के पास उन्होंने इसको डेवलप किया। इसके अंदर भाई ट्विन इंजन है, इसके अंदर हेलीकॉप्टर्स होंगे, लाइट हेलीकॉप्टर्स। तो ये हो गया सेटअप। किसकी बात की? I N S वरहा की। तो वरहा की जब हम बात करें, सॉरी आईसीजीएस वरहा की मैंने बात की, I N S वरहा नहीं, आईसीजीएस वरहा मतलब इंडियन कोस्ट गार्ड शिप है ये। तो ये शॉर्ट फॉर्म से आपको पता चल ही जाना चाहिए। तो याद रखिए, डिफ्रेंशिएट करना आपको याद रहना चाहिए कि कौन सा शिप किस विंग के पास है, किस लिए काम में आता है, ताकि आप प्रीलिम्स में कंफ्यूज ना अपने ऑप्शंस को लेके। इसी तरह एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल की बात आई है जो कि है वज्र। तो ये एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है जो कि आपको पेट्रोलिंग के काम आता है कि आपका जो India का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, आप मुझे ये बताइए India के कितने किलोमीटर आगे तक India का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। काफ़ी न्यूज़ में रहा था टॉपिक कि India के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में अगर कोई घुस रहा है या किसी ने किसी को शूट कर दिया था, काफ़ी चीज़ें न्यूज़ में रही थी। तो कहाँ तक India का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उसकी रखवाली के लिए बेसिकली हमारे ये ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स होते हैं। India ने कुछ देशों को भी हाल में ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स गिफ्ट किए थे, कि आपको याद है किन देशों को गिफ्ट किए थे? और India में हाल ही में सात जो ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स हैं वो डिज़ाइन किए गए हैं एल एन टी के द्वारा मेक इन India कैंपेन के अंतर्गत। और जो ऑफशोर वेसल India ने गिफ्ट किया था उसका नाम क्या था? सुरक्षा असल में था। अब मुझे बताइए किसको गिफ्ट किया था? तो चलिए वही बता देता हूँ मैं आपको, श्रीलंका को गिफ्ट किया था। इसके अलावा India ने और कई जगह बातें करी हैं अब इसको गिफ्ट करने की, कौन कौन से इलाके हो सकते हैं, कहाँ कहाँ ऐसी बातें चली हैं मुझे बताइए आप। तो ऑफशोर पेट्रोल वेसल की जब हम बात करें तो उसमें India की कई सारी सीरीज़ हैं। एक तो सरयू क्लास है, फिर Sukanya class offshore patrol vehicle, इसमें पूरी लिस्ट है, सरयू, सुकन्या, सुमेधा, सुमित्रा। तो ये नाम आप देख रहे हैं, ये लग रहे हैं कि, कि नामों की तरह लग रहे हैं नाम, नॉर्मल जनरल जैसे आप लड़कियों के नाम देखते हैं, लड़कों के नाम देखते हैं, तो इससे आप रिलेट करने की कोशिश कर सकते हैं। अगेन मैं कहूँगा कि इतनी सारी लिस्ट उतना फ़ायदे का सौदा नहीं है, पर आपको ये आइडिया होना चाहिए कि अच्छा ये सब बातें आ रही हैं तो क्या है, ऑफशोर पेट्रोल वेसल है या इस तरह के नाम, जैसे पहाड़ी की रेंज जैसे मैंने आपको बताई, सह्याद्री या ये सब है तो वो क्या है, तो वो आपको एक आइडिया लग गया, अच्छा पहाड़ी की रेंज जहाँ पर आ रही है तो हम इसको इसे डिनोट करेंगे। तो उस तरह आपको एक बेसिक कोई एक सिंबल बना लेना कि अच्छा ये सारी जो शिप्स हैं शिपयार्ड्स हैं उस तरह काम आ सकते हैं। पेट्रोल वेसल्स पर हम बात करें, इस तरह कार निकोबार क्लास की पेट्रोल वेसल्स हैं। ये देखिए पूरी लिस्ट है एक। अब पूरी लिस्ट याद करना थोड़ा मुश्किल है, पर इंपॉर्टेंट ये है कि एक बार आप इसको नज़र ज़रूर मार लें कि अगर I N S कोंडुल की बात हो रही है, कल्पेनी की बात हो रही है, कबरा की बात हो रही है, तो आपको बेसिक आइडिया अच्छा ये सारे क्या है। कार निकोबार अगर क्लास पेट्रोल वेसल्स की बात आ रही है तो कार निकोबार क्लास अगर लिखी हुई कहीं पर आ गई तो कार निकोबार क्लास क्या है, क्या ये सबमरीन की रेंज है या फिर ये एयरक्राफ्ट की रेंज है। तो इतना आपको बस पता रहे, पूरी लिस्ट के नाम आपको याद रहने ना रहना वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं भी हो सकते हैं, पर एक आपको रेफरेंस के लिए देखना ज़रूरी है। फिर इसी के अंदर आ गए फिर Bangaram class patrol vessels, Trinkat class patrol vessels. ये जो पेट्रोल वेसल की लिस्ट है अगर आपको पूरी याद ना भी हो पर एटलीस्ट कोशिश करिए कि जो किस जो क्लास का नाम है, अगर स्कॉर्पियन क्लास है तो वो क्या है, वो पेट्रोल वेसल नहीं है, ठीक है। त्रिंकट क्लास अगर मैं बोलूँ तो वो सबमरीन नहीं है, वो क्या है, पेट्रोल वेसल्स है। ये डिफ्रेंसिएशन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद न्यूज़ में आया था एक हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप। ये असल में क्या होता है मुझे बताइए, अब हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप क्या काम करेगा? तो असल में सर्वे, सर्वे करने के लिए काम आएगा। तो ये डिप्लॉय किया गया था श्रीलंका में, ताकि India और श्रीलंका ने मिलके जो उनके साउथ वेस्ट कोस्ट है श्रीलंका की, वहाँ पर एक पूरा सर्वे किया था कि वहाँ भाई क्या क्या बेसिक चीज़ें हैं वहाँ पर, उनको बेसिकली मैपिंग के लिए और उस पूरे इलाके को सर्वे करने के लिए किया जाता था। हाइड्रोग्राफिक शिप है, नाम से क्लियर है। कहाँ पे किया गया? श्रीलंका में। तो जो वेसल था ये Sandhyank class hydrographic survey ship था इंडियन नेवी का। तो याद रखिए अगर सर्वे शिप का भी नाम आता है तो India ने श्रीलंका में किया था। तो इसी में I N S Jamuna आता है और इसी में अलग अलग फिर वेसल्स आते हैं, चाहे वो स्वागर ध्वनि रिसर्च वेसल हो या संध्यांक क्लास सर्वे वेसल हो या फिर मकर क्लास सर्वे वेसल हो। तो ये भी सर्वे वेसल्स की बात जो आती है जो हमने करी यहाँ पे, फिर वही बात मैं रिपीट करूंगा, लिस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ये पता होना चाहिए कि रिसर्च वेसल्स एग्जिस्ट करते हैं। सागर ध्वनि अगर आ गया नाम तो आपको अच्छा याद है कि अच्छा सर्वे हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप भी मैंने कहीं पढ़ा था, तो वहाँ से आप उसको एक अटैचमेंट जोड़ सकते हैं, अच्छा ये पॉइंट यहाँ से आ रहा होगा। ये हो गया अंडरस्टैंडिंग हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप की। इसके बाद एयरक्राफ्ट एंड हेलीकॉप्टर्स जो बेसिक कुछ छूट रहे थे हमसे वो हम देखते हैं कौन कौन सी न्यूज़ में रहे। अभ्यास काफ़ी टाइम से न्यूज़ में है। अभ्यास असल में एक फ्लाइट टेस्ट किया था डीआरडीओ ने उड़ीसा में, जिसके अंदर इन्होंने high speed expendable aerial target को इन्होंने चेक किया था, उसका नाम था अभ्यास। तो इसके अंदर होना क्या था कि अगर कभी वेपन सिस्टम जो India डेवलप कर रहा है उसके अंदर कोई शिप्स आ रहे हैं या कोई कोई एयरक्राफ्ट उड़ रहा है, तो एक ऑटोनमस एक फ्लाइंग ऑब्जेक्ट था अभ्यास, जो कि ऑटो पायलट के द्वारा उड़ाया गया। स्वदेशी एक माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल सिस्टम के द्वारा नेविगेट गाइड किया गया और फिर इसे प्रैक्टिस की गई कि अच्छा इस तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो बेसिकली अभ्यास का अगर नाम आए तो आपको पता होना चाहिए कि ये एक हाई स्पीड एरियल टारगेट था जो कि India ने ट्राई किया था। तो युद्ध अभ्यास भी आपको याद होगा, युद्ध अभ्यास किसके साथ India की मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, ये आपको याद है या नहीं है? तो युद्ध अभ्यास जैसे होता है उसी तरह अभ्यास भी एक हुआ था, तो आप कंफ्यूज ना हो अभ्यास युद्ध अभ्यास में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट था मेंशन करना। फिर अपाचे हेलीकॉप्टर्स की बात आती है जो कहाँ बनते हैं, यूएस से, और India ने हाल ही में इंडक्ट किया था इंडियन एयरफोर्स के लिए, और 22 Apache helicopters India US company Boeing से लेने वाली है, जो कि रिप्लेस करेंगे जो M I twenty five, M I thirty five helicopters Russia के India ऑब्वियसली यूज़ करती है उसके लिए। खास बात यह है कि इन्हें फ्लाइंग टैंक कहते हैं, इतनी ज़्यादा कैपेसिटी होती है इनकी, चाहे बरसात हो चाहे आंधी हो तूफान, उसमें ये ऑपरेट कर सकते हैं। इनकी क्लाइंब रेट बहुत अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा स्पीड, यानी one seventy nine kilometre per hour तक जा सकते हैं। काफ़ी स्विफ्ट डिप्लॉयमेंट होती है, यानी कहीं भी आपको ज़रूरत पड़े तो तुरंत डिप्लॉय कर सकते हैं आप। ये इनकी लुक्स है, और क्योंकि कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा मिसाइल्स कैरी कर सकते हैं, अराउंड 7 से 8 मिसाइल्स कैरी करते हैं, और इनको रडार में पिक करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये लदार, रडार की जो रेंज होती है उसके नीचे से भी उड़ के जा सकते हैं। तो ये कहानी है अपाचे हेलीकॉप्टर्स की। इसके अलावा India का एक स्वदेशी एयरक्राफ्ट भी है, काफ़ी न्यूज़ में रहा है, एल सी ए तेजस, आपने ज़रूर कवर किया होगा। इसका जो नेवल वर्जन है वो, यानी जो नेवी यूज़ करेगी वो I N S Vikram, Vikramaditya जो एयरक्राफ्ट कैरियर है उसके ऊपर भी लॉन्च प्लेस कर दिया गया है। ये दुनिया का सबसे छोटा और लाइट हल्का multi role supersonic fight aircraft है। तो किसने डेवलप किया था ये, ये आपको पता होना चाहिए। हैल ने डेवलप किया था, और इसके प्रिंसिपल पार्टनर्स कौन कौन से, D R D O, C S I R, BEL, D G A Q A, Indian air force और नेवी, ये इसके पार्टनर्स थे। तो क्योंकि अगर ऑप्शंस में अगर आए तो आप इसको मिस ना करें। सी एस I R अगर मेंशन हो तो आप उसको कैंसिल ना कर दें कि भाई एलिमिनेट कर दो, सी एस I R नहीं हो सकता, वो भी इसके पार्टनर रहे हैं। ये बात होगी एल सी एच तेजस की। इसके बाद बात आती है सरस एयरक्राफ्ट की। India का पहला indigenous light passenger aircraft Saras Indian air force में 2024 में इंडक्ट किया जाने वाला है। सरस असल में जो सी एस I R है और एन ए एल है, नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी, इनका कंबाइंड मिशन था। तो असल में एक मल्टी रोल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है जो 1999 से बन रहा है। ये क्यों बन रहा है भाई कि अगर कभी India को वीआईपी ट्रांसपोर्ट या सप्लाई करना हो इमरजेंसी की सिचुएशंस में तो India क्या करेगी? बाहर से जो शिप्स India मंगाती है, यूएस से India ने एक्वायर किए थे। कोई आइडिया आ रहा है आपको कौन सी ट्रांसपोर्ट जो ऐसे एयरक्राफ्ट हैं काफ़ी फेमस है यूएस के, जो India ने भी खरीदे थे, तो उनके बदले में India सरस प्रोजेक्ट बनाने की कोशिश कर रहा है जो खुद से डिज़ाइन किया जाएगा। 70-90 सीट एयरक्राफ्ट होगा ताकि कभी ज़रूरत पड़ी तो रीजनल पैसेंजर कैपेसिटी भी बढ़ा सके और India को जो एलीट क्लब है जो कि light passenger transport aircraft develop कर सकते हैं उसमें भी यूज़ किया जा सके। तो ये असल में क्या है भाई, एक तो लाइट पैसेंजर एयरक्राफ्ट है जो कि एयरफोर्स भी यूज़ कर पाएगी या फिर नॉर्मली भी आप रीजन को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो बस इतना याद रहे सरस क्या है बस, बाकी ये कुछ इस तरह से दिखेगा।
फिर जब हमने एलसीए की बात करी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, तो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स के बारे में भी कैसे भूल सकते हैं। लाइट कॉम्बैट प्रोडक्शन सेंटर हाल ही में बेंगलोर में खोला गया मेक इन India इनिशिएटिव के अंतर्गत। तो ये मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स होंगे जो हैल डेवलप करेगी, जिसके अंदर दो शक्ति इंजन्स लगे होंगे। क्या काम करेगी ये भाई कि जो हमारे पास जैसे एल सी ए तेजस का इस्तेमाल किया जाएगा, उस तरह एल सी एच का इस्तेमाल किया जाएगा हेलीकॉप्टर्स के लिए, जहां हम लेट्स से एम आई हेलीकॉप्टर्स या अपाची को नहीं भेज सकते क्योंकि वो अगर गिर गए या उनको कुछ खतरा आ गया तो बहुत नुकसान हो जाएगा। तो उन एरियाज़ में आप इन लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स या लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स को भेजते हैं कि अगर सुखोई या आप रफाले नहीं भेजना चाह सक-, जाते, चाहते तो वहाँ आप तेजस को भेज सकते हैं। उस तरह से इन तरह की ज़रूरत इनकी की जाएगी, जो कि आपको फर्स्ट अटैक हेलीकॉप्टर्स होंगे जो फॉरवर्ड बेसिस पे लगाए जा सकते हैं कि भाई जाओ भाई चेक करके आओ क्या कहानी है। ये हो गए लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स की बात, कुछ इस तरह दिखेंगे। फिर इसी में ध्रुव काफ़ी फेमस है, India ने गिफ्ट भी किए थे दो देशों के नाम बताइए मुझे किन्हें गिफ्ट किया था India ने, दो से ज़्यादा देशों को गिफ्ट किया था वैसे ये। तो ध्रुव जो अगेन एक light weight advance light weight helicopters हैं, जो कि multi role multi mission helicopters होते हैं, मिलिट्री और सिविल ऑपरेशंस दोनों में काम आते हैं। India में military operators Bolivia, Burma, Israel, Maldives, Nepal, हर जगह इसका इस्तेमाल किया गया है। तो रेस्क्यू मिशंस में भी ध्रुव का इस्तेमाल किया जाता है। फिर सुखोई जेट्स की बात आ रही है कि रिसेंटली India ने 18 जो रशियन सुखोई एम के आई जेट हैं इनको अपने एयरफोर्स स्टेशन में इंटीग्रेट कर लिया है। क्यों भाई? क्योंकि रश चाइना के साथ ऑलरेडी India की समस्याएं चल रही हैं, तो ये लगभग 1500 किलोमीटर उड़ सकते हैं बिना मिड एयर रिफ्यूलिंग की रिक्वायरमेंट की। ये खास बात है सुखोई एयरक्राफ्ट्स की, काफ़ी लॉन्ग रेंज है और इनके अंदर ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल्स भी लगे हुए हैं, जिनकी कितनी रेंज है, 290 रेंज है। और इसी पे एक और पॉइंट जो आ रहा है वो है C two nine five transport aircraft, जो कि defence of ministry of India और टाटा और एयरबस के साथ India की नई एग्रीमेंट हुई कि इंडियन एयरफोर्स खरीदेगी। तो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट का क्या फ़ायदा होता है? ऑब्वियसली अगर कोई मूवमेंट करानी है ट्रूप्स की या इक्विपमेंट्स की तो उसमें बहुत ज़रूरी ये रोल प्ले करते हैं। इसी तरह अगला इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ है जो कि है K A two two six eight T light utility helicopters. ये रशियन लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स हैं जो कि असल में जॉइंट वेंचर्स है India रशिया का, इसे प्रोडक्ट बनाने के लिए जो India में किया जा रहा है हेल के द्वारा। तो जैसे आपको पता होगा रशिया के साथ India अक्सर जब भी कोलेबोरेशन करता है तो India मेक इन India के तहत या अपने देश में भी उनके साथ कोलेबरेट करके बिल्डअप करता है, लेकिन बेसिकली एक रशियन लाइट हेलीकॉप्टर्स है तो कम टाइम में उड़ पाते हैं और जल्दी जल्दी मूव कर पाते हैं। तो ये India में असेंबल हो रहे हैं K A two two six eight helicopters. तो क्यों मैंने आपको मेंशन किया K two two six eight heli, K two two six T helicopters, क्योंकि अगर मेंशन हो कि यूएस का है, रशिया का है या India का है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि India Russia, India Russia collaboration के थ्रू India में असेंबल किया जा रहा है, लेकिन असल में रशियन ओरिजिन का है। ये कुछ इस तरह दिखता है। फिर चिनुक, मैंने पीछे मेंशन किया था कि India कुछ transport multi role helicopters, heavy lift helicopters खरीद भी रहा है, उनमें से एक है चिनुक। चिनुक बोइंग कंपनी का हेलीकॉप्टर है जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है हैवी लिफ्ट कैपेबिलिटीज़ के लिए। कहीं पर अगर इवैक्यूएशन करना हो या कहीं सप्लाईज पहुंचानी हो तो उसके लिए चिनुक बहुत फेमस है। मल्टी ट्रांसपोर्ट ये आप क्या करता है ट्रूप्स के भी, आर्टरीज के भी, इन सभी के लिए। यहाँ तक कि जो डिजास्टर्स वगैरह भी आते हैं तो वहाँ भी चिनुक का काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। असल में चिनुक का मतलब क्या होता है मुझे बताइए, चिनुक कोई हवा है, कहाँ बहती है, क्या काम होता है? ज्योग्राफी के लिए काफ़ी बेसिक सा टर्म है, आपने ज़रूर पढ़ा होगा चिनुक के बारे में। तो चिनुक जिस तरह वो हवा काफ़ी फेमस है, उसी तरह चिनुक हेलीकॉप्टर भी काफ़ी फेमस है, फ्रॉम यूएस की कंपनी बोइंग द्वारा इसे बनाया जाता है। इस तरह दिखती है आपको हॉलीवुड फिल्म में अगर आपने देखी है तो बहुत ज़्यादा उसमें इसका इस्तेमाल आपको दिखेगा होते हुए। इसी तरह डॉर्नियर 228 जो कि इंडियन एयरफोर्स ने हाल ही में इंडक्ट किया है, जो कि एक बहुत ज़्यादा हाई विंग एयरक्राफ्ट है। ये हेल अगेन ये मैन्युफैक्चर करती है। ये काम आता है किस चीज़ के, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, जो कि अगर उनके अपने लोगों को ट्रांसपोर्ट कराना है या फिर टैक्सी ऑपरेशन है कि एक जगह से दूसरी जगह जाना है, या कोस्ट गार्ड को कोई ड्यूटीज़ करनी है, या फिर सर्वेलेंस करना है कोस्ट का कि भाई कोई ट्रैफिकिंग ना हो रही हो, कोई वहाँ पे स्मगलिंग ना हो रही हो, तो वहाँ डॉर्नियर 228 जैसे एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे इंडियन एयरफोर्स ने हाल ही में इंडक्ट किया है। डॉर्नियर 228 कहाँ डेवलप होता है, कौन बनाता है, तो India का है, हेल डेवलप कर रही है। ये कुछ इस तरह दिखता है। पुरानी फिल्मों में आपको ऐसे शिप्स देखने को ज़रूर मिलते हैं। इसी तरह एक और न्यूज़ में था twenty four M H sixty R multi role helicopter. ये असल में नेवी खरीदेगी यूएसए से, ये खरीदा जाएगा फॉरेन मिलिट्री सेल्स रूट के थ्रू यूएस गवर्नमेंट से। अब जो मैंने बोला आपको ये फॉरेन मिलिट्री सेल्स रूट के थ्रू खरीदा जाएगा यूएस गवर्नमेंट से, तो होता क्या है ये, तो ये जो फॉरेन मिलिट्री सेल्स रूट है ये असल में यूएस गवर्नमेंट का प्रोग्राम है, जिसके तहत जो उनकी वो डिफेंस की चीज़ें होती हैं, सर्विसेज होती हैं या ट्रेनिंग होती है, वो अपने इंटरनेशनल पार्टनर्स को देती हैं। तो उसी के तहत India ये कर रही है, ये सेल कर रही है। तो ख़ास बात यह कि इससे ज़्यादा जल्दी स्विफ्टली मूवमेंट हो पाती है गुड्स की। तो इंपॉर्टेंट ये है कि यूएस और India ने कौन-कौन से एग्रीमेंट साइन किए हैं जिनसे कि दिख रहा है कि India और यूएस की पार्टनरशिप बढ़ी हो। काफ़ी न्यूज़ में रहे थे ये पॉइंट्स। तो कुछ इस तरह दिखते हैं मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स। फिर कुछ न्यू वेपन सिस्टम्स जो न्यूज़ में रहे थे, एक बार उनको देख लेते हैं। एक जैसे iron dome aerial defence system की बात आ रही थी, यानी जो इसराइल और पैलेस्टीन में काफ़ी टाइम से विवाद है, तो जो वहाँ की गाज़ा का इलाका है जो इसराइल के पास है, जहाँ पर हमास का कब्ज़ा है, वो अक्सर इसराइल के ऊपर उनका एयर, एयर स्पेस है, उनके ऊपर रॉकेट्स दागते रहते हैं। तो उनसे बचने के लिए इन्होंने एक अपना डिफेंस सेटअप तैयार किया था, जिसे कहते हैं iron dome aerial defence system. तो ये डिफेंस सिस्टम करता क्या है कि जैसे ही उस तरफ से कोई मिसाइल, कोई रॉकेट अगर इस, इनकी तरफ आ रहा होता है, तो वो डिफेंस सिस्टम उसको, इनके रडार्स उनको ट्रैक करते हैं और मिसाइल्स यहाँ लगे होते हैं जो सीधे जाके उनको वहीं पे मार के गिरा देते हैं। तो एक मोबाइल एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि इंटरसेप्ट भी करता है और डिस्ट्रॉय भी करता है। तो इसके अंदर आर्टिलरी शेल्स लगे होते हैं जिस तरह आपको आइडेंटिफाई करके वहीं उसे मार के गिरा सकते हैं। तो ऑल वेदर कंडीशंस में काम करते हैं, काफ़ी स्विफ्ट और ईजिली मूवेबल होते हैं और चार से सत्तर किलोमीटर की रेंज में काम करते हैं। तो बहुत कम डिस्टेंस पे भी अगर है तो वहाँ इनको यूज़ कर सकते हैं आप। जहाँ आप जो बड़े महंगे डिफेंस सिस्टम्स लगाएंगे उससे काफ़ी सस्ते और काफ़ी मोबाइल और एजाइल होते हैं मूवमेंट के लिए। तो ये काफ़ी फेमस है, India भी कोशिश कर रहा था इसको एक्वायर करने के लिए। तो ये है iron dome air defence system. इसके अलावा एस फोर हंड्रेड जो हमने ऑलरेडी कवर करा था।
जो कि किसका है बताइए मुझे। और दोनों या इसको भी हमने पहले डिस्कस किया ही था पहले, पहले, पहले। तो ये इस तरह दिखता है डिफेंस सेटअप। फिर India भी एक airborne early warning and control setup पे काम कर रहा है जो कि नेत्र है। ये असल में India का खुद का डेवलप किया हुआ है डीआरडीओ के द्वारा, जो कि इंडियन एयरफोर्स को सौंप दिया गया है ये। तो नाम से क्लियर है नेत्र क्या करता है भाई, आंखों का काम क्या होता है, नेत्र का काम। तो ये स्कैन करता है जो एक रडार की तरह एक सेकेंडरी सर्विलेंस प्रोवाइड करता है, डिटेक्ट करेगा कि जो भी यूएवी है, यानी कोई भी अगर एरियल ऑब्जेक्ट उड़ रहा है आकाश में, तो ये उसको आइडेंटिफाई कर पाएगा। कोई भी हॉस्टाइल ऑब्जेक्ट है तो उसको आइडेंटिफाई करने का काम करेगा ये अर्ली वार्निंग सिस्टम। तो इसके अंदर beyond the line side data हो, सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम्स हैं, ये सभी अटैच्ड हैं ताकि ज़रा एडवांस तरीके से ये पहचान पाए और जिससे कि और ज़्यादा मदद हो पाए आइडेंटिफाई करने में टारगेट्स को। तो ये सेटअप इस तरह कुछ काम करेगा। फिर बात आती है धनुष की। धनुष एक लॉन्ग रेंज आर्टिलरी गन है, जो आपको ऐसे दिख रही है आर्टिलरी गन्स क्यों काम आती है कि भाई अगर आप आपके दो फौजी यहाँ खड़े हैं, वहाँ उनके फौजी खड़े हैं, सीधा गोलीबारी करेंगे तो दोनों की मौत हो जाएगी। तो अगर आप अपने सिपाहियों की जान बचानी है तो आप आर्टिलरी गन्स 50 किलोमीटर पीछे जाके खड़ी कर देंगे और वहाँ से फायर करेंगे, तो आर्टिलरी गन्स के जो शेल्स हैं वो जाके दुश्मनों के इलाकों पे गिरेंगे और भारी नुकसान उनको पहुँचेगा। तो ये जो India में एक फेमस आर्टिलरी गन्स थी पहले बोफोर्स की, जो एटीज़ में एक्वायर की थी, जिसके ऊपर घोटाले का भी बड़ा एक न्यूज़ में रहने वाला पॉइंट है ये, तो बोफोर्स का अपग्रेडेड वर्जन एक तरह से है ये, विच इज़ धनुष। धनुष की तरह ही आप धनुष की प्रत्यंचा जैसे यहाँ चढ़ाते हैं और वो धनुष के तीर दूर जाके गिरते हैं, उस तरह इस आर्टिलरी गन के भी जो शेल्स हैं वो दूर जाके गिरते हैं। ये हो गई इसकी बात। इसी तरह एक नेवल गन है एम के फोर्टी फाइव, जो इसमें फाइव इंच या सिक्सटी टू कैलिबर है, ये इसकी टाइप है। ये India यूएस से India खरीद रहा है नेवल गन, ताकि एंटी एयरक्राफ्ट गन है जो बॉम्बार्डमेंट में काम आएगी इंडियन नेवी के, वो भी एक्वायर India कर रहा है। तो कुछ इस तरह दिखता है ये। तो इसका नाम बाद में India कुछ और रखेगी ऑब्वियसली, तब हम इसको और कवर करेंगे। इसके अलावा इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस सिस्टम जो यूएस ने कहा था कि वो India को सेल करेगी, सेल करेगी, उसके बारे में बात चली थी कि India यूएस और बाकी एलीज, एलाइज के साथ मिलके ये जो ए I D W S का पैकेज होगा, जिसके अंदर एक पूरे सेंसर, वेपन सिस्टम और सपोर्ट इक्विपमेंट प्रोवाइड किया जाएगा। ये integrated air defence weapon system है जिसकी बात हो रही है। अभी ये प्लानिंग फेज में है, लेकिन हमने जो ऑलरेडी बातें करी थी पहले वीडियोज़ में वो तो ऑलरेडी डिफेंस सिस्टम की रही रही हैं। के नाइन वज्र अगेन एक, अ, हॉविट्जर है या आर्टिलरी गन है, जो कि कौन बनाता है, एल एन टी यानी Larsen and Toubro. Again zero radius पे काम करती है, ये बिल्कुल घूम सकती है और काफ़ी दूर तक हमले कर सकती है। तो क्या है टी गन, ये आपको बस पता होनी चाहिए, इस तरह से दिखती है ये। फिर शरांग एक और एम फोर्टी सिक्स आर्टिलरी गन है जो कि जबलपुर में डेवलप की गई है। अब जबलपुर में डेवलप की गई है मतलब इंडिजिनस है। तो शरांग क्या है, इज़ एन आर्टिलरी गन, जो आपको पता होनी चाहिए। आर्मी में इस साल इंडक्ट इसको किया जा चुका है ऑलमोस्ट। तो ये शरांग की बात है, कुछ इस तरह दिखती है।
तो हमने बात करी धनुष की, शरंग की जो आर्टिलरी गन्स है, वज्रा टी नाइन गन की बात करी। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हुई हो। तो इस वीडियो में इतना ही, आगे और भी अगर कोई न्यूज़ या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होंगे तो हम उसको कवर करेंगे। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and have a nice day.